हेलो फ्रेंड्स, मैं स्वागत करती हूँ आप सबका अपने चैनल Gulabi Rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं लौकी और चने की दाल की बहुत ही चटपटी सब्जी। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। लौकी को धो के इस तरीके से आप पीसेस में कट कर लीजिए। अब लेंगे हम एक प्रेशर कुकर। प्रेशर कुकर में मैंने दाल को भिगो दिया था फ्रेंड्स। इस तरीके से हम दाल को प्रेशर कुकर में डाल देंगे और अपने कटे हुए लौकी के पीसेस को भी डाल देंगे। दाल भिगोने से फ्रेंड्स हमें इसमें ज़्यादा ब्रिसल नहीं लगानी पड़ेगी। तीन से चार ब्रिसल में ये हमारा लौकी और चना की दाल बिल्कुल पक के तैयार हो जाएगी। अब हम इसमें डालेंगे एक से डेढ़ गिलास पानी। इतना ही काफ़ी है फ्रेंड्स, क्योंकि लौकी में भी पानी होता है। आप एक से डेढ़ गिलास पानी ही इसमें डालिए। अब डालेंगे हम इसमें अपने मसाले। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच नमक डालेंगे और आधा छोटा चम्मच डालेंगे हम इसमें लाल मिर्च पाउडर। अब प्रेशर कुकर को बंद कर दीजिए। इसको रखिए गैस पे, तीन से चार ब्रिसल इसमें आने दीजिए। जब तक इसमें ब्रिसल आएगी हम अपना तड़का रेडी कर लेंगे। दो मीडियम साइज़ के प्याज मैंने कट कर लिए हैं और ले लिए हैं मैंने कुछ साबुत मसाले। एक छोटा चम्मच अजवाइन है, कुछ काली मिर्च के दाने हैं, एक बड़ी इलायची है, साबुत धनिया है, तीन साबुत लाल मिर्च है, एक हरी मिर्च मैंने कट कर ली है, आधा छोटा चम्मच जीरा है, अदरक और लहसुन को कद्दूकस कर लिया है और ले लिया है मैंने एक चुटकी हींग और ले लिया है मैंने दो मीडियम साइज़ का टमाटर। इस तरीके से मैंने इसको मिक्सी में इसका पेस्ट बना लिया है। अब देखिए ब्रिसल आनी हमारी प्रेशर कुकर में स्टार्ट हो गई है। तीन से चार ब्रिसल आने देंगे। गैस को हम मीडियम फ्लेम पे ही रखेंगे। इसमें तीन से चार ब्रिसल आने दीजिए फ्रेंड्स। हम प्रेशर कुकर को एक साइड में रख देंगे और इसको ठंडा होने देंगे। अब हम अपना तड़का रेडी कर लेते हैं। मैं सरसों तेल का यूज़ कर रही हूँ, इसलिए मैं तेल को अच्छे से गर्म होने दूँगी। देखिए इस तरीके से ये तेल गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी अपने मसाले जो मैंने पहले से ही तैयार करके रखे थे। इस तरीके से आप मसालों को डाल दीजिए। अदरक और लहसुन को जो हमने कद्दूकस करके रखा है वो हम सबसे लास्ट में डालेंगे। फ्रेंड्स, साबुत मसाले चटकते हैं, आप इसको मीडियम फ्लेम पे ही भूनिए। अब हम इसको मीडियम फ्लेम पे अच्छे से भून लेंगे लगभग एक मिनट तक। मसालों को अच्छे से भूनना चाहिए फ्रेंड, तभी जो है हमारी सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। देखिए मसाले हमारे लगभग भुन चुके हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे अदरक और लहसुन को। अदरक लहसुन को ऐड कर, करने के बाद फ्रेंड्स हम इसको अच्छे से भून लेंगे। मीडियम फ्लेम पे ही भूनिए फ्रेंड्स, अच्छे से भून लीजिए इसको। जब हमारे मसाले भूनते हैं तो बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। देखिए इसका कलर चेंज होना स्टार्ट हो गया है। बस थोड़ी ही देर में अच्छी तरीके से ये भून जाएंगे। अब आप देखिए इसका कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है, ब्राउन हो चुका है, मतलब हमारा तड़का अच्छे से भुन चुका है। अब हम डालेंगे इसमें कटी हुई प्याज। प्याज को भी हम लो फ्लेम पे ही अच्छे से भूनेंगे लगभग एक मिनट तक। इस तरीके से आप प्याज को भी भून लीजिए। इसका कलर भी देखिए अब चेंज हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे अपना टमाटर का पेस्ट। टमाटर के पेस्ट को डालने के बाद फ्रेंड्स अच्छे से हम टमाटर के पेस्ट को भी भूनेंगे।
देखिए इस तरीके से हमारा टमाटर का पेस्ट भी अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे अपने मसाले। आधा छोटा चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है, आधा छोटा चम्मच नमक डाला है। नमक आप ध्यान से डालिए, नमक आपने पहले भी डाला था। अब हम डालेंगे इसमें आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और एक छोटा चम्मच डालेंगे हम इसमें कश्मीरी लाल मिर्च। ये तीखी नहीं होती है फ्रेंड्स, इससे कलर बहुत ही अच्छा आएगा आपकी सब्जी का। अब हम सारे मसालों को डालने के बाद अच्छे से भून लेंगे। सारे मसाले देखिए अच्छे से भून रहे हैं और इसका अच्छे से कलर भी आ गया है। और इधर हमारा प्रेशर कुकर भी ठंडा हो चुका है। देखिए परफेक्ट तरीके से लौकी और चने की दाल पक चुकी है, ना तो इसमें पानी ज़्यादा है और ये बिल्कुल परफेक्ट तरीके से पक चुकी है। तड़का भी हमारा रेडी हो चुका है। चने की दाल को और लौकी को अब हम इसमें ऐड कर देंगे। देखिए परफेक्ट तरीके से लौकी और चने की दाल पक चुकी है। अब हम इसको मीडियम फ्लेम पे अच्छे से दो से तीन मिनट तक पकाएंगे। अच्छे से पक जाने दीजिए फ्रेंड्स। अब इसमें उबाल आना स्टार्ट हो गया है। दाल हमारी अच्छे से पक चुकी है। जो हमने इसमें तेल का इस्तेमाल किया था देखिए वो बिल्कुल ऊपर आ चुका है, मतलब सब्जी हमारी अच्छे से पक चुकी है। अब गैस को हम बंद कर देंगे और हम अपनी सब्जी को एक बाउल में निकाल लेंगे। बाउल में निकाल लीजिए आप अपनी सब्जी को इस तरीके से। देखिए फ्रेंड, परफेक्ट तरीके से सब्जी हमारी बन के तैयार है। खाने में ये बहुत ही टेस्टी होती है। अब हम इस पर ऊपर से कटा हुआ धनिया डाल देंगे। परफेक्ट तरीके से सब्जी बन के तैयार है। आप इसे रोटी के साथ, चावल के साथ खाइए, एंजॉय कीजिए। अगर आपको मेरी recipe पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।